हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज फिर एक नई रेसिपी शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और आज मैं शेयर करूँगी potato bread roll. ये ली हूँ मैं 500 ग्राम पोटैटो, आधा किलो पोटैटो ली हूँ और ये ब्रेड की स्लाइस ली हूँ मैं छः। यहाँ पर लिए हैं हमने कैप्सिकम को एकदम बारीक चॉप की हूँ मैं, हरी धनिया की पत्ती और टू टेबल स्पून ली हूँ कॉर्नफ्लावर और दो से तीन ली हूँ मैं हरी मिर्च चॉप कर कर, कम या ज़्यादा कर सकते हैं हरी मिर्च। यहाँ पर ली हूँ मैं हाफ कप दूध, टू फोर्टी एम एल का है, पूरा भरकर नहीं ली हूँ मैं, पौना कप जितना दूध ली हूँ। Half teaspoon chilli flakes, half tablespoon ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, या हाफ टेबल स्पून ली हूँ मैं अदरक लहसुन और हरी मिर्च एक लेकर पीस ली हूँ। धनिया पाउडर ली हूँ मैं half tablespoon, oregano half tablespoon. सबसे पहले हम पैन में डालेंगे तेल एक चम्मच। तेल को हम गर्म होने के लिए छोड़ देंगे और तब तक हम करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस। ये हम ब्रेड को तोड़कर इसके अंदर डाल देंगे दूध। हम ब्रेड रोल बना रहे हैं, हम ना तो बेल कर बनाएंगे और ना स्टफ़ कर कर, हम डायरेक्ट बना रहे हैं bread roll. Potato bread roll आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए, इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। I hope आपको भी इसका टेस्ट पसंद आएगा। इसे भिगो कर रख देंगे हम। हम हाफ कप दूध ऐड कर रहे हैं, ज़्यादा दूध नहीं डालना है इसमें, और इसको छोड़ देंगे हम। तब तक नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। आलूओं को हम पहले मैश कर लेंगे। आलू मैश हो चुके हैं, तेल भी गर्म हो चुका है। तेल में हम डाले हैं ज़ीरा, ज़्यादा ज़ीरा नहीं डालेंगे, वन फोर टीस्पून जितना ही ज़ीरा ऐड करना है। इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन और हरी मिर्च जो हमने पीस कर रखे हैं, हाफ टेबल स्पून, ज़्यादा भी नहीं ऐड करना है। हमारा अदरक लहसुन भी फ्राई हो गया है। इसमें हम ऐड कर देंगे कैप्सिकम। हमने एकदम बारीक चॉप किए है कैप्सिकम को। कैप्सिकम जल्दी गल जाता है, हाई फ्लेम पे इसे मैं रोस्ट कर रही हूँ। कैप्सिकम ऐड कर कर फ्लेम को हाई कर देना है। अब लो करेंगे हम फ्लेम। इसमें डालेंगे हम पाउडर वाले मसाले। जब भी आप पाउडर वाले मसाले ऐड करो फ्लेम को लो रखिए।
इसमें हमने ऐड किए चॉप की हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक मिनट बाद हम इसमें डालेंगे पोटैटो। और आलूओं को हमने अच्छे से पहले ही मैश किया है। अब हम सिर्फ मसाले में इसे मिला रहे हैं। एकदम अच्छे से मिलाइए, एकदम अच्छे से मिला लीजिए। फिर इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा। हमारे ब्रेड में भी नमक है, हम थोड़ा सा कम ही डालेंगे नमक। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। नमक डालकर हम अच्छे से मिला लेंगे आलूओं में, हमारा मसाला और अच्छे से मिल जाएगा। एकदम अच्छे से मिला लीजिए। Potato bread roll कभी आपने बनाया होगा, नहीं बनाया है तो एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करिए। I hope आपको इसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा। अब डालेंगे हम इसमें ऑरिगेनो। ऑरिगेनो लास्ट में ऐड करना है। आलू को हम ठंडा होने रखेंगे। आलू ठंडा होने तक हम देखते हैं ब्रेड को। ब्रेड ने दूध को अच्छे से सोख लिया होगा। अब ऐड कर देंगे हम इसमें पाव भाजी मसाला। पाव भाजी मसाला हम डालेंगे एक चम्मच, वन टेबलस्पून डालेंगे हम पाव भाजी मसाला। ब्रेड में डालना है। हमने यहाँ पर मसाले में पाव भाजी मसाला नहीं ऐड किए हैं, हम डाल रहे हैं ब्रेड में। कोरिएंडर लीफ डाल रहे हैं हम इसमें, हरी धनिया की पत्ती। इसे हम हाथों से एकदम अच्छे से मिला लेंगे। एकदम अच्छे से मिलाना है। फ्रेंड्स, आप मेरा चैनल देख रहे हैं और अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे चैनल को सपोर्ट करिए। नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब वाला बटन है उसे प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। मैं डेली रेसिपी अपलोड करती हूँ, रेसिपी की जानकारी आपको मिलती रहेगी। और ये हमारा ब्रेड अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे आलू। अब ब्रेड में हम आलूओं को एकदम अच्छे से मिला लेंगे। इसमें डालूंगी मैं वन टेबलस्पून जितना डालेंगे हम फूड ऑयल। यहाँ पर तेल ऐड की हूँ मैं एक चम्मच। तेल लगाकर हम अच्छे से मिला लेंगे। तेल लगाने से हमारे हाथों पे नहीं चिपकेगा बैटर। हथेली पे ऐसे तेल लगा लीजिए। थोड़ा सा बैटर लेकर इसे लड्डू बना लीजिए और रोल बनाना है हमें। इसे हथेली पर रखकर रोल करते रहिए।
मैं पहले भी अपलोड की हूँ chicken cheese bread roll. पोलपट पर रखकर बनाई हूँ, चकले पे रखकर रोल बनाई हूँ, वो भी आप देख सकते हैं। और देखिए माशाल्लाह हमारा रोल रेडी हो गया है। रोल हम ना ज़्यादा बड़े ना ज़्यादा छोटे बनाएंगे, मीडियम साइज़ के रोल बनाएंगे। हथेली पर तेल लगाकर ऐसे पेड़ा बना लीजिए और हथेली से रोल कर दीजिए। बहुत इजीली रोल बन जाते हैं ये। अगर आपको हथेली पर रखकर नहीं आता है तो आप मेरी रेसिपी देख सकते हैं chicken cheese bread roll की। और ऐसे ही मैं ब्रेड रोल बनाकर रखी हूँ। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। हमने लिए हैं यहाँ पर दो अंडे, उसमें नमक ऐड किए हैं ज़रा सा, जैसे हम ऑमलेट बनाने के लिए ऐड करते हैं उतना ही नमक ऐड की हूँ मैं। अच्छे से हम अंडों को फेंट लेंगे। अंडों को एकदम अच्छे से फेंटिए। पैन में हमने रखे हैं तेल गरम होने के लिए। रोल उठाकर हम डाल देंगे मैदे में। मैदे में अच्छे से कोट कर लीजिए। फिर उठाकर डाल दीजिए अंडे में। अंडे में अच्छे से डिप करना है, एकदम अच्छे से डिप करिए। फिर डालेंगे हम ब्रेड क्रम्स में। ये पैनको ब्रेड क्रम्स है। मैं पैनको ब्रेड क्रम्स की रेसिपी पहले ही अपलोड की हूँ, आप देख सकते हैं। मैं ऊपर आई बटन में दे दूँगी। पैनको ब्रेड क्रम्स में कोई भी फ्राई आइटम बहुत अच्छा क्रिस्पी बनता है। पहले हम डाल देंगे मैदे में, कोट कर लेंगे। फिर इसे उठाकर डाल देंगे अंडे में। अंडे में एकदम अच्छे से डिप करिए। फिर डाल दीजिए ब्रेड क्रम्स में। ब्रेड क्रम्स में भी अच्छे से कोट करना है। हम पहले सारे ब्रेड रोल रेडी करेंगे, तब तक हमारा तेल भी गर्म हो जाएगा। तेल को अच्छे से गर्म होने दीजिए। फ्राई करते समय हम मीडियम टू हाई फ्लेम रखेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने दीजिए, फिर इसमें ऐड कर दीजिए। मेरा तेल गर्म नहीं हुआ है। अब डाल रही हूँ मैं इसमें bread roll. Potato bread roll बनाए हैं हमने। रेसिपी अगर अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करिए और हाँ, कमेंट ज़रूर करिए। मुझे कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। रोल को हम गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। हमने यहाँ पर मीडियम टू हाई फ्लेम रखे हैं। रोल को पलटाते समय हाथों को बचाकर पलटाइए। सारी साइड चेक कर कर फ्राई करिए। सारी साइड से हमारे रोल फ्राई होने चाहिए।
ऐसे ही मैं सारे रोल फ्राई कर लूँगी। और ये हमारे फ्राई हो गए हैं गोल्डन ब्राउन। माशाल्लाह लुक देखिए, कलर देखिए, दिखने में ही एकदम क्रिस्पी लग रहे हैं। सच में ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट लगते हैं खाने में। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करिए। आप ट्राई करोगे तो ही पता चलेगा आपको इसके टेस्ट का। और ऐसे ही मैं सारे ब्रेड रोल फ्राई कर लूँगी। और माशाल्लाह हमारे ब्रेड रोल फ्राई हो चुके हैं। यहाँ मैं टमाटो केचप के साथ में सर्व की हूँ। केचप के साथ में और टेस्टी लगते हैं ये। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। मेरी रेसिपी ट्राई ज़रूर करिए। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.